दोस्तों आज हम बात करेंगे ग्लेज कंपनी के एक बहत्रिन प्रोड़क्ट जिस प्रोड़क का नाम है जी एनपी के बायो फर्टलाइजर के बारे में जी एनपी के एक जीवाणु उत्पाध है जो वातवर ने नाइट्रोजन नत्रजन को म्रदा में इस्तिर करता है तथा फासफेट एवं पोटास को गुलनसील बनाकर फसल की संतुलित पोशन में सायक है यहाँ पोधों के विकास पोधों के लिए अवशक सुचन तत्वों को जो अनुपलब्द रूप में होते हैं उन्हें गुलनसील बनाकर उपलब्द कराते हैं इस तरह पोशक तत्वों की उपलब्दिता को संतुलित करता हैं जैसे सभी फसल में आप इसका उपयोग कर सकते हैं जैसे वर्षिये द्यू वर्षिये तथा बहु वर्षिये धान, गयहु, मक्का, गन्ना, अंगूर, अनार, सेब, संत्रे, वर्ग के फल, कपास, मुंग फली, केला, चाय, कॉफी, नारियल तथा दूसरे फल, फुल, जैसे होता था, अन्य अनार वाली फचले में आप इसका यूज कर सकते हैं, इसका प्रयोग कैसे करना है आप इसका प्रयोग तीन तरीके से आप कर सकते हैं, बीज पौद्ध का उपचार, चार से पांच मिले एमेल जी एन पी के 1 किलो ग्राम बीज पौद्ध प्रति एक, लीटर पानी में 30 मिनिट तक भिगो कर छाया में सुखा कर लगाएं बायो फर्टिलाइजर वा बायो फंगिसाइड के साथ 20 उपचार किया जा सकता है। दूसरा मिट्ट्यूप चार 250 ml GNP के 25 लीटर पानी प्रती 100 किलोग्राम गोवर की खाद या वार्मी कंपोस में मिलाएं और पौधर की जड़ों में डालें। तीसरा इस्प्रे आप कैसे करें 200 ml GNP के 100 लीटर पानी में मिलाएं या 2 ml प्रती लीटर की दर से मिलाएं वा इस्प्रे करें दोबारा 10 दिनों के बाद फिर इस्प्रे करें बायो फेटलेजर वा बायो फंगिसाइड के साथ मिलाकर उपचार किया जा सकता है। यहाँ वाताबराण अनुकुलित है इसका मनुष्य पक्षियो जानवरों पर कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा तो सो थैंक्यो दोस्तो आपको GNP के प्रोड़क के वारे में आपको पूरी जानकारी मिली होगी आपको पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो